आज हम चपली कबाब बर्गर बनाएंगे जो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही डिलिशिस है इसके लिए हमने 500 ग्राम मटन लिया है एक टेबिल स्कून जिंजर और गालिक पेस्ट यानि अदरग और लसुन का पेस्ट एक पूरा पैकेट शान का चपली कबाब मसाला यह अवेलिबल है मार्केट में और वी दुस्रे ब्रैंड से दो प्याज ग्रेटिट जिनको हमने महीन ग्रेट किया है इन सब को हम बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताके मसाला पूरा अंदर चला जाए थोड़ी से धनिया की पत्ती हरी मिर्च ऑप्शनल है अगर आप डालना चाहें तो डालें सब को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे कबाब बनाने के लिए आपको हमारा चैनल अगर पसंद आता है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करिए अब हम इसके राउंड कबाब बना लेंगे इस तरह से हम इसे राउंड करेंगे और फिर हाथ से फ्लैट करेंगे इस तरह से बाकी के भी हम सारे कबाब इसी तरह से बना लेंगे हम एक एक करके फ्राइब करेंगे यह बहुत बहुती डिशिस बहुत यमी यह बर्गर जब आप खाएंगे तो बोलेंगे कि क्या ला जवाब है यह रेसिपी बहुती जबर्दस्त और यह इफ्तार के लिए बहुती अच्छा रेसिपी है इसे आप लोग ज़रूर ठ्राइब करिए और मेरे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजेगा एक-एक साइट को हम ब्राउन करके इसे फ्लिप कर देंगे अब हमने कढ़ाई में और ऑल लिया है आपकी चॉइस है अगर आप इसको फ्राइ करके खाना चाहते हैं बन को तो फ्राइ考 लिजेगा हमने दो बन को फ्राइक किया है और दो बिना फ्राइक किया हुआ है इस तरह से हम इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे फ्राई करने से ये बहुती क्रिस्पी बनता है और टेस्ट तो और बढ़ी जाता है एक-एक करके हम बंज को फ्राई कर लेंगे अब आप देखेगा कि इस किस तरह से हम इसका लेयरिंग करते हैं देखते ही मुँ में पानी आ जायेगा इतना जबर्दस्त है ये बर्गर इस तरह से हमने प्रेस करके सारा ओईल निकाल दिया वन बाई वन हम उसे फ्राई करेंगे अब इफ्तार के लिए रोज नए नए रेसिपीज हम आपके लिए लेकर आएंगे अब हम इस तरह से लेरिंग करेंगे जिसमें दो बर्गर फ्राइड है और दो प्लेकुल प्लेन है एक टेबल स्पून करके हमने ग्रीन चटनी डाली है जो धनिया पत्ता और हरी मिर्च की है चटनी को हम स्प्रैट कर देंगे इसकी टेस्ट तो लाजवाब है एक बार खाईएगा बार आपको खाने का दिल करेगा इसमें हमने चिकन सॉसेजज डाले हैं आप चिकन सॉसेजज भी डाल सकते हैं चिकन स्टेक्स भी डाल सकते हैं या ऐसे ही चिकन को बॉइल करके भी फ्राइ करके डाल सकते हैं अब इसके उपर हमने अपने कबाब रख दी हैं चपली कबाब बहुत ही लाजवाब बनते हैं देखिए साथी साथ हम आपको फ्लेन बर्गर भी दिखा रहे हैं बित द प्राइड वनซे अमने म्योनीज यूज किया है पैपर मैउनीज जी गोल बेरीज की वीजुण है गुल रख की मैयोनीज है थेस्ट विल पैपर के आता है इसमें लाजवाब गरलिक यानने लसुन, लसुन की मैऊनीज इसे हम थोड़ा ही डालेंगे ताके जादा तीखा न हो जाए अब हम यूज़ करेंगे इसमें जो बाकी के क्रम्बल डप जो टूट गये थे कबाब वो हम इसे डाल देंगे प्यास को हमने लच्छा कर लिया था अब प्यास लगाएंगे उपर लेयर में आप चाहे तो हलका सा सौटे भी कर सकते हैं प्यास को टमाटर की रिंग लगा दिये फिलिंग्स तो सब आपके चॉइस के हैं कबाब के साथ आप जो भी फिलिंग्स अपने टेस्ट के मुताबिक करिए चीज स्लाइस जिन कुछ चीज नहीं पसंद है वो कबाब और मेयोनीजी बहुत ही टेस्टी होगा वो बर्गर भी अब हम इसमें स्प्रिंक्ल करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला गिविट ए इंडियन टेस्ट मॉजरेला चीज चीज तो अगर ना पड़े तो बर्गर का फिर मदा ही किया लेकिन बहुत लोग हेल्थ कॉंशिस हैं चीज खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप सिरिफ मेयोनीज से ही या आपने केचप या जिस चीज का टॉपिंग आप डालना चाहते हैं डालिए यह हमन इसे स्रिफ दो में डाला है अब हम फ्राइड बंस को इसके उपर रग कवर कर देंगे और इसके उपर मॉजरेला चीज और उपर से भी डाल देंगे ताके यह यमी चीजी बर्गर बने दबरतस्त हम इसे आवन में 30 सेकंड के लिए रखेंगे जबरतस्त चीज मेल्ट करता है इसके बाद बहुत मज़ा आता है